Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So students, NTA UGC NET Paper 1 के सुपर फास्ट revision सेशन में आज हम Teaching Aptitude के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को फटाफट से कवर करने वाले हैं। ये सीरीज आपको बहुत मदद करेगी, इसमें हर एक टॉपिक के सारे कॉन्सेप्ट्स भी आप लोगों के इस कम समय में कवर हो जाएंगे। सो, आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर बेसिक फोकस हमारा रहेगा स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स के ऊपर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, which one of the following constitutes the ability component for describing the competence of a teacher. So बहुत बार हमने देखा है कि टीचर के कॉम्पिटेंसी लेवल या कॉम्पिटेंसी एबिलिटीज को लेकर के क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं। So as a good teacher आप लोगों में कौन कौन सी यहाँ पर क्षमताएं होनी चाहिए। Confidence in performing teaching task, यानी कि जो भी आप पढ़ा रहे हो उसको बहुत कॉन्फिडेंस से आपको पढ़ाना चाहिए। Knowledge of the subject being taught, यानी कि जो भी सब्जेक्ट आपका है वो आप लोग अच्छे से आपको उसका नॉलेज होना चाहिए। Skill in analysing the learning task, यानी कि जो भी हम सिखा रहे हैं उसके बारे में हम लोगों को पता होना चाहिए, ये स्किल हम में होनी चाहिए। Experience in handling learning task related situation. So किसी पर्सन को, किसी स्टूडेंट को जब हम सिखा रहे हैं उस समय पे क्या सिचुएशन है, उस चीज को एक्सपीरियंस करना, उस चीज को हैंडल करना, उसको बेसिकली हैंडल करने का एक्सपीरियंस एक टीचर के पास होना चाहिए। लास्ट ऑप्शन है commitment to organising teaching learning task, यानी कि टीचिंग और लर्निंग का जितना भी कार्य रहेंगे उसको आयोजित करने में हमें कमिटेड रहना चाहिए। सो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number 1, that is B, C and D. अब देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर कॉन्फिडेंस वाले में आप लोग हमेशा कंफ्यूज हो जाते हो। अब एज अ टीचर आप लोगों में कॉन्फिडेंस चाहे जितना मर्जी हो, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ किसी बच्चे को गलत पढ़ा रहे हो या फिर ऐसी चीज पढ़ा रहे हो जो कि इंपॉर्टेंट ही नहीं है, ठीक है। सो इसीलिए कॉन्फिडेंस वाला पार्ट बिल्कुल गलत हो जाता है, बस आपको नॉलेज होना ज्यादा जरूरी है। Next is in which level of teaching the activities of structuring, guiding and closely supervising the students' behavior predominate what? So जहां पर भी हम स्टूडेंट्स के एक्टिविटीज को स्ट्रक्चर करना, उनको गाइड करना, उनको सुपरवाइज करने की बात करते हैं तो वो बेसिक लेवल होता है, यानी कि मेमोरी लेवल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले आपको बता दूं कि ugc net paper 1 के सुपर फास्ट फाइनल revision के लिए 2000 से भी ज्यादा एमसीक्यू से रिलेटेड एक पीडीएफ हम लेकर आए हैं, जिसमें आपको इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चंस मिलेंगे। एग्जाम में कम समय बाकी है, सो एक से दो बार आप इन सभी क्वेश्चंस को फटाफट से पढ़ लीजिए। As it is questions exam में आएंगे तो आप लोगों को बहुत मदद हो जाएगी। इसमें आपको updated MCQs, current affairs, short notes, previous year questions and most repeated questions मिलते हैं। सो स्क्रीन पर जो दो नंबर्स नजर आ रहे हैं, किसी भी एक नंबर पर आप इजीली व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ 699। तो साथ ही स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
When reflective level teaching and learning are successful, student emerge with. So reflective level teaching learning की यहाँ पर बात की गई है। आपको पता है कि हमारे पास तीन लेवल होते हैं। पहला होता है मेमोरी लेवल जो कि स्मॉलेस्ट लेवल होता है, उसके बाद आता है अंडरस्टैंडिंग लेवल दूसरे नंबर पर, और तीसरे नंबर पर फिर आ जाता है हमारे पास रिफ्लेक्टिव लेवल। तो यहाँ पर रिफ्लेक्टिव लेवल की बात की गई है, a strong logical basis to retain the information and enlarged store of tested insights of a generalized character. ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। A firm relational relational structure in the items of information. Okay, so ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। An enhanced ability to develop and solve problems on their own, seeing relationship and tools used of use of a fact. So correct answer हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास option number two, that is B and D only. ठीक है, तो बी में क्या है, an enlarged store of tested insight of a generalized character. अब देखो इसमें सिंपल सी चीज में ये बोला गया है कि किसी पर्सन को हमने मेमोरी लेवल और अंडरस्टैंडिंग लेवल में जो कुछ सिखाया, जो कुछ उन्होंने समझा, उसको वो जर्नल जर्नली कैसे यूज करते हैं, कैसे उस चीज को कहीं एक अच्छी जगह पर यूज करके उससे कुछ नया बना सकते हैं। एंड ऑप्शन डी बोलता है an enhanced ability to develop and solve problem on their own, यानी कि अगर किसी प्रॉब्लम में कोई स्टूडेंट फंस जाता है, कोई पर्सन फंस जाता है, तो वो कैसे उस प्रॉब्लम से बाहर निकलेगा। मैंने आपको ये बताया है कि problem solving, critical problem solving या इस तरह के वर्ड्स जो नजर आते हैं तो वो हमेशा यूज होते हैं रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग में। So correct answer is option number two. Next is a model of teaching is a description of. तो मॉडल ऑफ टीचिंग किसका डिस्क्रिप्शन है? Teacher behaviour including teacher and student talk. Next is learning environment including teaching behavior, learning environment including teaching behavior. तो ये क्वेश्चन में टॉपिक ऑप्शन रिपीट हो चुके हैं। Subject matter including its logical structure. So correct answer is option number two, that is learning environment including teaching behavior. Okay, so next question is statement based question है। Maximum performance test are designed to access the upper limit of examinees knowledge and abilities. So maximum performance test, ये हमने बताया था कि एक टेस्ट ऐसा होता है जिसमें किसी बच्चे का सिर्फ एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, एक में सिर्फ उनका नॉलेज टेस्ट होता है। जो मैक्सिमम परफॉर्मेंस टेस्ट होता है ये दोनों यानी कि ओवरऑल टेस्ट करता है किसी भी पर्सन की, किसी भी स्टूडेंट की एबिलिटीज को। तो maximum performance test are design to access the upper limit of examinees knowledge and abilities. ठीक है, सो ये इसका कीवर्ड है। स्टेटमेंट टू बोलती है typical response tests are designed to measure the behavior and characteristics of examinees. So correct answer हो गया यहाँ पर option number one, that is both A and B are the correct statements. अब देखो स्टूडेंट्स, इस वाले क्वेश्चन में दो चीजें हमने नई सीखी, maximum performance test and typical response test. अब जो पुराने टेस्ट थे वो एग्जाम में नहीं आते, ये नए टाइप्स कुछ एनटीए ने इंक्लूड किए हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, सो जरूर इन पे आप ध्यान दीजिएगा।
Next question is reflective level teaching is different from memory level. Yes, क्योंकि ये हाईएस्ट लेवल होता है, ये लोएस्ट लेवल होता है, because the pattern of communication that is involved in reflective level is basically what. So reflective level में कौन सा कम्युनिकेशन का, अ, प्रोसेस हम लोग यूज करते हैं? सो इसमें क्या यूज किया जाता है? Transactional process. ओके, सो ये है यहाँ पर option number 4 correct answer. Next question is the use of ICT यानी कि information and communication technology in organizing teaching learning programs in the universities has the potential to optimize learning outcomes. यानी कि आईसीटी जो हम इंटरनेट, कंप्यूटर ये सब चीज़ों का यूज करते हैं टीचिंग लर्निंग प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज करने में यूनिवर्सिटी लेवल पे, उसमें बोला गया है कि एक पोटेंशियल होता है इसका टू ऑप्टिमाइज लर्निंग आउटकम्स। जो भी हम सीखते हैं उसके आउटकम्स को ऑप्टिमाइज करने का इसमें एक पोटेंशियल होता है। स्टेटमेंट 2 बोलती है formative assessment provide support to enhancing the quality of teaching learning sessions. Formative assessment क्या होता है? जो क्लास के दौरान टीचर्स छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछते हैं, क्लास के दौरान ही बातचीत चल रही होती है, उसी के बीच में टीचर्स क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, वो फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है। इसमें क्या होता है? टीचिंग लर्निंग सेशंस को एनहांस करने की कैपेसिटीज होती हैं। सो करेक्ट आंसर आ जाएगा यहाँ पर option number 1, that is both the statement, statements are correct. Next is which of which one of the following assessment procedure is conducted during an in progress teaching learning session. So in progress, in progress का क्या मतलब हुआ कि वही जो मैंने बताया कि क्लास के दौरान पढ़ाते समय जो टीचर्स बीच में क्वेश्चंस पूछते हैं तो वो होता है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। इस पे एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है, मैंने हमेशा बताया कि इवैल्यूएशन के 4 टाइप्स इंपॉर्टेंट है। देखो सेम ही क्वेश्चन दो तरह से पूछा गया, सो, अगर आप लोगों के ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा। अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखी है स्टूडेंट्स तो मुझे जल्दी से कमेंट कर दीजिए, मैं आपको, आपको लिंक शेयर कर दूंगी। ओके, या फिर इसके अलावा Teaching Aptitude तो हम आज कवर कर रहे हैं, किसी और यूनिट पर किसी और टॉपिक पर आपको फटाफट से revision के लिए एमसीक्यूज चाहिए तो भी मुझे कॉमेंट कर दीजिए, मैं आपकी रिक्वेस्ट को जरूर पूरा करूंगी। From the following, identify those features which are associated with indirect instructional strategies. Indirect instructional strategies से related कौन से हैं? Guided student practice, focus on concept acquisition through question answer session, presenting the stimulus material in small easy to take steps, problem based presentation, participatory and collaborative move stressed. So correct answer है यहाँ पर option number 1, that is B, D and E. Okay, so indirect instructional क्या होते हैं? जिसमें कि फोकस किया जाता है कॉन्सेप्ट एक्विजिशन, यानी कि बच्चे को कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए थ्रू क्वेश्चन आंसर सेशन। जैसे कि अभी देखो हम लोग आपको डायरेक्ट कोई टॉपिक नहीं पढ़ा रहे हैं, हम एमसीक्यूज की मदद से आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर रहे हैं, तो ये इनडायरेक्ट इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटेजी है जो कि हमेशा बहुत हेल्पफुल रहती है। प्रॉब्लम बेस्ड प्रेजेंटेशन होती है, पार्टिसिपेटरी होती है, कोलेबोरेटिव मूव स्ट्रेस होती है। ठीक है, next is identify those teaching strategies which are learner centred.
लर्नर सेंटर्ड हमने डिस्कस किया है जिसमें कि स्टूडेंट्स को एक परमिशन होती है कि वो फीडबैक भी दे सकते हैं, अपना व्यूज भी टीचर के सामने रख सकते हैं। सो कोलेबोरेटिव लर्निंग या फिर team teaching, laboratory based project, sorry peer share discussions, lecturing with PowerPoint presentation. So यहाँ पर A C and D, A C and D, इसको अगर देखें तो ये होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर। इसमें लर्नर होते कोऑपरेटिव लर्निंग यानी कि इसमें टीचर लर्नर दोनों पार्टिसिपेट करते हैं। लैब में जो प्रैक्टिस होती है, पेयर शेयर डिस्कशन मतलब टॉपिक दे दिया स्टूडेंट्स उसमें डिस्कशन वहां पर अपने अकॉर्डिंग जो भी टॉपिक टीचर ने दे दिया, लेकिन डिस्कशन उसमें स्टूडेंट्स करते हैं एंड फीडबैक और ये सब प्रोसेस उसमें होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले आपको बता दूं कि ugc net paper 2 पर भी आपको ध्यान देना है एंड इसके फाइनल revision के लिए एक स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं जिसमें आपको पेपर 2 के 10 यूनिट्स के नोट्स एंड एमसीक्यूज मिलेंगे। इसमें से as it is questions exam में बहुत बार पूछे जाते हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पर हम आपको देते हैं। सो स्क्रीन पर अपने पेपर 2 का सब्जेक्ट देखिए एंड इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो एंड इसके लिए आपको एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ बारह सौ अस्सी रुपए। इस एग्जाम के बाद इंटरव्यू को क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत मदद करेगा। Next question is which of the following characteristics in classroom teaching behavior as given below will be classified as a part of formative assessment? Okay, so formative assessment में a teacher asks question to elicit classification from student. Teacher ने question पूछा and classification वो चाहते हैं कि student उसकी दे, यानी कि वर्गीकरण उसका करे। सो, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। The teacher specify the level of mastery attained by students. So teacher बताते हैं कि किस लेवल पर बच्चे अभी आ चुके हैं। सो, ये ऑप्शन गलत है। The teacher promotes and probes the students while making presentation, बिल्कुल सही है। A teacher pauses for a new seconds for sorry few seconds, looks at students and ask questions. कुछ सेकंड्स के लिए टीचर रुक जाते हैं एंड स्टूडेंट से पूछते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। A teacher indicates performance criteria and judgmental values. So judgmental values जब आ जाती है तो वो एक अच्छा टीचर नहीं होता है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने है, मैंने फटाफट से आपके साथ एक्सप्लेन भी कर दिए। सो आई होप स्टूडेंट्स आपके ये चीजें बिल्कुल आपको क्लियर हो गई हैं। Next question is instructional technology is a network of techniques pressed into services for realizing instructional objectives. Statement 2 बोलती है कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शंस, यानी कि कंप्यूटर की मदद से जो इंस्ट्रक्शंस दी जाती है कैन रिप्लेस अ टीचर, वो एक टीचर को बदल सकते हैं। If the goal of education is personality development. So correct answer बिल्कुल इजी है कि स्टेटमेंट 2 बिल्कुल फॉल्स है, फर्स्ट बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि देखो कंप्यूटर का यूज हम अभी भी कर रहे हैं, लेकिन इसका मतलब तो ये नहीं है कि आप लोग टीचर को ही वहां से हटा दोगे और कंप्यूटर सारा काम करेगा, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो सकता। Next question is which will be the correct hierarchical sequence for the following types of learning.
So discrimination learning, sign learning, concept, problem solving and rule learning. तो इसमें अगर आप लोग देखोगे सो करेक्ट आंसर है option number one, that is sign आता है पहले, फिर डिस्क्रिमिनेशन, देन कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, उसके बाद रूल्स लर्निंग आती है, देन प्रॉब्लम सॉल्विंग। हमेशा याद रखिएगा कि सबसे पहले साइन लर्निंग ही आती है। भाषा को सीखने से पहले कोई छोटा बच्चा साइन और सिंबल्स को समझने की कोशिश करे, सिंबल्स नहीं बस साइन। जैसे हम किसी बच्चे को हाथ से इशारा करते हैं तो वो समझ जाते हैं कि हम उनको टाटा बाय बाय कर रहे हैं या फिर अपनी तरफ बुला रहे हैं। एंड लास्ट आता है हमेशा प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग। इसमें क्या होता है, एक बच्चे की एबिलिटीज सीखी जाती है जिससे वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। Okay, next question is which of the following intellectual characteristics in a teacher need nurturing in order to accomplish subjective well-being leading of effectiveness in motivating and inspiring students of college level education. So यहाँ पर college level education के students को inspire करने, motivate करने की effective techniques के बारे में बात की गई है। So कौन सी intellectual property यहाँ पर use होती है ये पूछा गया है। So correct answer है emotional intelligence related, यानी कि भावात्मक भावनात्मक बुद्धिमत्ता संबंधी। Next question is an open classroom environment marked by sharing and caring by teachers and students in their interchanges will be most helpful for which level of teaching. So जहां पर एक classroom, open classroom environment है, यहाँ जहां पर कि students और teachers को include किया गया है, वहां पर sharing, caring अगर teacher और student के बीच में चल रही है, उनके बीच में knowledge inter, interchange हो रहा है, so वो कौन सा level होता है teaching का? So वो होता है reflective level, यानी कि highest level जो होता है। Next is a teacher intends to use transformational approach in teaching in order to ensure effective way of influencing students learning. So कौन सी एक्टिविटीज यहाँ पर इस अप्रोच के रिगार्ड में यूज की जा सकती है? सिर्फ आपने ये ध्यान देना है कि ट्रांजैक्शनल अप्रोच के बारे में बात की गई है, जहां पर कि टीचिंग और लर्निंग में स्टूडेंट्स और टीचर के बीच में ट्रांजैक्शंस होती रहती है। ट्रांजैक्शन का मतलब है यहाँ पर बातचीत होती रहती है, डायलॉग शेयरिंग होती रहती है। ओके, तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शंस हैं providing a sense of respect and trust for students, कि एक टीचर कैसे रिस्पेक्ट और ट्रस्ट स्टूडेंट्स के माइंड में अपने लिए बनाते हैं। Promoting cognizant reward for efforts of students. Cognizant का मतलब मैंने बताया कॉग्निटिव, कॉग्निजेंट ये जो चीजें होती हैं ये माइंड या फिर मेंटल लेवल से रिलेटेड होती हैं। Intervening in students task only if standards are not met. Next is communicating high level expectations, promoting careful problem solving and individual consideration. So correct answer है यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, A D and E. So अगर एक स्टूडेंट टीचर की रिस्पेक्ट करते हैं तभी वो उनकी क्लासरूम में अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे।
Okay, उसके बाद D communicating high level expectations आ जाती हैं एंड केयरफुल प्रॉब्लम सॉल्विंग। अगर किसी पर्सन को कोई प्रॉब्लम है उस चीज को मैं अच्छे से सुनूं, उनको उनकी प्रॉब्लम को इंडिविजुअली कंसीडर करूं एंड फिर उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में उनकी मदद करूं, तो ये सब प्रॉपर्टीज इसमें सही होती हैं। Next question is statement based question है, use of support materials during teaching can replace teaching act if it used carefully. So teaching support material हमने पढ़ा है, जैसे कि टीचर पढ़ाने के लिए ब्लैक बोर्ड व्हाइट बोर्ड यूज करते हैं, हम लोग यहाँ पर ऑनलाइन टीचिंग में पीपीटी, पेन और ये सब चीजें यूज कर रहे हैं। सो इसमें बोला गया है कि टीचिंग सपोर्ट मटेरियल जो होता है अगर एक टीचर उसको यूज करते हैं तो वो टीचिंग के एक्ट्स को हटा सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, बदल सकते हैं अगर उसको अच्छे से यूज करना किसी को आता होगा। स्टेटमेंट टू बोलती है online methods are effective supplements for improving quality of teaching and learning. जितने भी ऑनलाइन मेथड्स हैं, जैसे अभी हम ऑनलाइन आपको पढ़ा रहे हैं, इन चीज़ों को अगर हम अच्छे से यूज़ करेंगे तो वो टीचिंग और लर्निंग की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में हमें मदद कर सकते हैं। सो ये क्या है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है सेकंड वाली, लेकिन स्टेटमेंट वन बिल्कुल गलत है। कुछ भी हो, जैसे कि पहले भी ये क्वेश्चन हमने देखा कि टीचिंग चाहे ऑनलाइन है ऑफलाइन है, आप किसी भी तरीके से पढ़ा रहे हो, टीचर की ज़रूरत वहां पर रहती ही रहती है। Next is online platform make teaching and learning a subtype of alternative education. Next is measurement is a set of rules for assigning numbers to represent objects, traits, attributes and behaviors. Statement 2 बोलती है a test is a procedure in which a simple in which a sample of an individual's behavior is obtained, evaluated and scored using standardized procedure. यानी कि एक टेस्ट जिसमें कि हम इंडिविजुअल के बिहेवियर को ऑब्टेन करते हैं, उसको इवैल्यूएट करते हैं और स्टैंडर्डाइज प्रोसीजर्स को ध्यान में रखते हुए उसको क्या करते हैं, इवैल्यूएट और स्कोर किया जाता है। सो ये दोनों स्टेटमेंट्स में से दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं। Next is facts and information get focused in which level of teaching. So देखो ये भी एक कीवर्ड है, जब भी हम फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन की बात करते हैं तो वहां पर हम मेमोरी लेवल की बात कर रहे होते हैं। मेमोरी लेवल में रोट लर्निंग होती है, ठीक है, इसमें बच्चों को रट्टा मार करके कुछ भी चीजें याद करवाई जाती हैं। इसमें किसी बच्चे को कोई फैक्ट और कुछ इंफॉर्मेशन पर ध्यान दिया जाता है बच्चों के द्वारा, ठीक है। सो ये रहता है मेमोरी लेवल। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching the session and I wish you all the very best.